सब्सक्राइब करें Science With VMS channel को और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको मिलते रहें साइंस और मैथ्स के सुपर videos.
हेलो गाइस, फिर से आपकी एक नई वीडियो में स्वागत है Science With VMS के। आज हम लोग Class 9 एनसीईआरटी बुक का अपना Exercise 1.2 स्टार्ट करेंगे, उसको खत्म भी करेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, अ, मैंने राइट ट्रू और फॉल्स लिखा है। क्वेश्चन में कुछ और था, state whether the following statements are true और false and justify your answer, ऐसे करके था। तो जस्टिफाई भी करेंगे अपने आंसर को। चलिए फर्स्ट है, every irrational number is a real number. Simple हमको बोल रहा है कि हर एक इररेशनल नंबर रियल नंबर होता है, ट्रू या फॉल्स। तो हम लोग इसको देखते हैं, हम लोग ने पहले भी पढ़ा हुआ है, जानते हैं कि रियल नंबर्स की दो कैटेगरीज होती हैं। कौन-कौन से होती है? First and second. First one होता है क्या सर? हमारा रैशनल नंबर, हाँ, and second one is irrational number. तो हाँ सर, हर एक इररेशनल नंबर रियल नंबर होता है, ये हमको पता चल गया। Every irrational number is a real number, that's why it is true, है ना सर? ये क्या है? ट्रू है, ठीक है। Second, every point on the number line, number line is of the form root under m, where m is a natural number. हमको क्या बोल रहा है ना, बहुत सिंपल है, थोड़ा सा समझना है आपको, बस थोड़ा सा इंपॉर्टेंट भी है कि हमको बोल रहा है ना कि रूट अंडर एम जो है उसका जो वैल्यू आ रहा है वो नेचुरल नंबर आ रहा है। नहीं, मतलब क्या बोल रहा है कि हम लोग ने एम को लिया, ठीक है, एम को नेचुरल नंबर या फिर कोई एग्जांपल लेके ही समझते हैं। हम लोगों ने 4 को लिया, ठीक है, सिंपल 4 लिया और बोल रहा है ना कि जब आप 4 को रूट अंडर कर रहे हैं तो इसका वैल्यू जो आ रहा है वो नंबर लाइन पे आ रहा है। क्या सारे नेचुरल नंबर का रूट अंडर करने का जो वैल्यू आता है वो नंबर लाइन पे आता है क्या? ये बोल रहा है हमको। तो रूट अंडर 4 का वैल्यू नंबर कितना आ रहा है हमारा? 2। Yes, it is on the number line, ये तो नंबर लाइन पे आ रहा है। लेकिन हर एक रूट अंडर एम आएगा क्या? मान लेते हैं, लेते हैं रूट अंडर 10, ये नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट होगा क्या? इसका जो आंसर आएगा वो रूट, अ, मतलब इसका जो आंसर आएगा रूट अंडर 10 का जो आंसर आएगा वो नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट नहीं होगा। तो इसीलिए क्या है, ये स्टेटमेंट फॉल्स है सर, ठीक है। थोड़ा लंबा समझाना पड़ गया, मतलब थोड़ा सा गलत पढ़ दिया था क्वेश्चन को। Every real number is an irrational number, फिर तो ये तो वही बात हो गई भैया, क्या बोल रहा है कि हर एक रियल नंबर इररेशनल नंबर होता है क्या? तो हम लोगों ने अभी देखा रियल नंबर एक होता है रैशनल, दूसरा होता है इररेशनल। अब इसमें उल्टा कर दिया कि हर एक रियल नंबर इररेशनल नंबर ही होगा क्या, ये बोल रहा है। नहीं होगा। क्यों? क्योंकि कुछ रियल नंबर्स रैशनल नंबर्स भी तो होते हैं ना, और कुछ इररेशनल होते हैं। तो ये स्टेटमेंट भी हमारा फॉल्स आ गया। ठीक है, तो चलिए क्वेश्चन नंबर टू पे चलते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर टू हमारा क्या कहता है, are the square roots of all positive integers irrational? If not, give an example of the square root of a number that is a rational number. तो ये तो भैया बहुत आसान हो जाएगा क्वेश्चन, मतलब बहुत ही आसान क्वेश्चन हो गया। कैसे कि बहुत सारे नंबर्स ऐसे हैं जिसके स्क्वायर रूट्स निकालने के बाद वो इरेशनल नहीं आते हैं, वो रैशनल नंबर आते हैं। इसने एग्जाम्पल भी मांगा है हमसे, तो हम लोग एग्जाम्पल से ही समझते हैं। मान लेते हैं रूट अंडर फोर, अच्छा फोर तो बहुत बार मान चुके हैं, तो नाइन ले लेते हैं, है ना। नाइन, नाइन का वैल्यू क्या आ रहा है भैया? नाइन का वैल्यू तो थ्री आ रहा है, और थ्री इरेशनल नंबर है क्या? नहीं सर, थ्री इरेशनल नंबर नहीं है, not equal to irrational number. Okay, हाँ, तो हम लोग सिंपल लिख सकते हैं, नो नॉट और ऑल द पॉजिटिव इंटीजर्स, है ना, या square root of all the positive integer is rational. ये नहीं है, ये गलत है। ठीक है, ये हो गया हमारा आंसर। चलिए थर्ड वन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, मतलब उतना भी ज्यादा नहीं, लेकिन बहुत इस चैप्टर का अब हमारे जो क्वेश्चंस है वो थोड़े मुश्किल होते जा रहे हैं, थोड़े अच्छे होते जा रहे हैं। ठीक है, पहले बच्चों वाले क्वेश्चन थे। So how root under five can be represented on the number line. हमको नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करना है रूट अंडर वाले टर्म को, मतलब रूट अंडर फाइव रिप्रेजेंट कैसे होगा। तो जब भी हमको यहां देखिए प्राइम नंबर है, है ना, जब भी ऐसे नंबर्स का हमको आए ना रिप्रेजेंटेशन नंबर लाइन पे, तो सिंपल हमको भैया याद कर लेना है अपना बच्चे वाला चीज। क्लास एट में शायद हम लोगों ने पढ़ा होगा। हाँ, क्या पढ़ा था? पाइथागोरस थ्योरम, ऐसे लगा दो यहां, हो गया। पाइथागोरस थ्योरम हम लोगों ने पढ़ा था। जिस जिनको याद नहीं है या जो लोग भूल चुके हैं पाइथागोरस थ्योरम क्या होता है वो देख लीजिए अच्छे से एक बार, और जो नहीं है वो स्किप कर सकते हैं या देख लीजिए, पाँच, दो मिनट लगेगा। एक right angle, right angle triangle होता है जिसका यहाँ पे ये वाला जो एंगल है वो 90 डिग्री है, तो इसके सामने वाला जो हो जाएगा ना वो अपना हाइपोटेन्यूज हो जाएगा। ठीक है, हाइपोटेन्यूज हो जाएगा। और ये जो <clears throat> ये देखिए ये क्या है, ये परपेंडिकुलर है, है ना, तो ये परपेंडिकुलर हो जाएगा, नीचे वाला बेस हो जाएगा। तो भैया इस ट्राइंगल का हमारे पास एक फॉर्मूला होता था कि h is equal to, which means hypotenuse is equal to root under perpendicular का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। ठीक है, ये हमारा पाइथागोरस थ्योरम था, पाइथागोरस थ्योरम का फॉर्मूला था। ठीक है, अब चलिए देखते हैं इससे बनेगा कैसे नंबर लाइन। ये तो बिल्कुल भी नंबर लाइन पे नहीं लग रहा है, लेकिन देखिए लाएंगे उसको पकड़ के। पाइथागोरस, देखिए स्पेलिंग थोड़ा इधर उधर हो सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। हम फाइव को क्या लिख सकते हैं? फाइव को लिख सकते हैं जिसका स्क्वायर रूट हो, एक ऐसा नंबर पकड़ना है जिसका स्क्वायर रूट पॉसिबल हो। तो फाइव से छोटा फोर है ना, तो वन प्लस फोर, फोर का स्क्वायर रूट पॉसिबल है। अब इधर हम लोग देंगे रूट अंडर, इधर भी रूट अंडर दे देते हैं भैया, है ना, दोनों साइड कर सकते हैं हम लोग कुछ भी। अब देखो वन को हम किसका स्क्वायर लिख सकते हैं? वन का स्क्वायर लिख सकते हैं। फोर को किसका स्क्वायर लिख सकते हैं? किसका? टू का स्क्वायर लिख सकते हैं भैया, है ना, टू का स्क्वायर लिख सकते हैं। तो देखिए यहां पे हमको पता लग रहा है कि परपेंडिकुलर हमारा क्या है, वन है, और बेस हमारा क्या है, टू है। इससे मैच कीजिए ना, आ गया ना अपना, हाँ आ गया सर। अब देखिए अब क्या होगा सर, अब हम एक नंबर लाइन, प्यारी सी नंबर लाइन को ड्रॉ कर लेंगे, अच्छा सा, थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा है लेकिन आप लोगों को परफेक्ट बनाना है स्केल का यूज करके। तो अब पॉइंट जीरो माइनस में तो अपने को जाना नहीं है, वन और टू है, वन और टू तो आगे ही बनेगा ना, हाँ सर आगे ही बनेगा सर। तो यहां वन हो गया और यहां टू हो गया और यहां थ्री हो गया अपना। ठीक है, आगे का हमको जरूरत नहीं है, यहीं टू और थ्री के बीच में पड़ेगा, हमको पता भी है, देखने से पता लग रहा है, है ना, हाँ सर बिल्कुल सर। अब हमको जीरो पे ना एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है, परपेंडिकुलर मींस 90 डिग्री, है ना, जो लाइन इसको कट करे और 90 डिग्री का एंगल बनाए उसी को परपेंडिकुलर बोलते हैं। आपको 90 डिग्री ड्रॉ करना है, सिंपल। 90 डिग्री ड्रॉ करने के लिए आप स्केल का या फिर कंपास का, प्रोटेक्टर का, सारी चीजों का यूज कर सकते हैं। ठीक है, हम लोगों ने 90 डिग्री यूज, अ, ड्रॉ कर लिया। अब देखिए परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर वन है अपना, ठीक है, तो स्केल से नाप, नापना है, मापना है वन सेंटीमीटर, और वन सेंटीमीटर को हम नाम ए दे देंगे और इसको मैच कर लेना है, एक कंप्लीट लाइन बना देना है, सॉलिड लाइन बना देना है। ठीक है, वन सेंटीमीटर हमारा परपेंडिकुलर हो गया। अब हमारा क्या है सर, कहां है सर अपना टू सेंटीमीटर, ओ सॉरी टू तक जा रहा है अपना क्या बेस, टू तक जा रहा है। ठीक है, टू तक अपना बेस गया सर, यहां से यहां तक अपना बेस चला गया, इसी के ऊपर नंबर लाइन पर ड्रॉ करना है। तो हम लोग क्या कर देंगे, इसको मिला देंगे यहां से ऐसे करके। ये हमारा ट्रायंगल ड्रॉ हो चुका है, है ना, रूट अंडर फाइव वाला। अब इसी से हमको बनाना है, क्या बनाना है सर, देखिए कैसे बनेगा। अब देखिए हमारा जो कंपास था उस कंपास को हमको पॉइंट ए पे रखना है। इसको मान लीजिए कोई भी पॉइंट बी मान लीजिए, पॉइंट बी तक खोलना है, इतना बड़ा खोलना है, फिर कंपास को यहां पे रख के ऐसे करके एक कट मारना। देखो मैंने यहां रखा, यहां तक खोला, यहां रखा, यहां कट मारा, देखो कहां कट आया। ठीक है, आप लोगों को यही करना है। और यहां पे कट जो आएगा ना सर, यहीं पे आएगा लगभग लगभग, वो हो जाएगा हमारा point root under five. Hence हमने ड्रॉ कर लिया रूट अंडर फाइव को, है ना सर। एक बार रिवाइज कर लेते हैं, रिकैप कर लेते हैं अच्छे से। पाइथागोरस थ्योरम हमने निकाला, इसको कट किया दो भाग में, स्क्वायर निकाला, यहाँ पे वन सेंटीमीटर ये वाला जो हमारा था क्या परपेंडिकुलर बेस दो रख के मार दिया, फिर इतना नापा यहां रख के ऐसे कटा और हमारा क्या आ गया रूट अंडर फाइव। चलिए आपका इसी के साथ NCERT class 9 exercise 1.2 खत्म होता है। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में 1.3 के साथ।